स्वागत है आप सभी का हमारे और आप सभी के अपने YouTube channel diploma classes में। तो कैसे हैं आप लोग? तो उम्मीद करता हूं वो अच्छे ही होंगे। तो फाइनली आज का वीडियो वैसे लोग के लिए बहुत ही इन्फॉर्मेटिव होने वाली है जो भी लोग bihar polytechnic lateral entry के स्टूडेंट हैं और पॉलिटेक्निक कॉलेज में अपना एडमिशन ले चुके हैं सेकेंड ईयर में। क्योंकि इस वीडियो में हम आप लोग का जो ब्रांच है जैसे civil engineering, electrical engineering, mechanical engineering, electronics engineering, computer science engineering और, और भी बहुत सारे ब्रांच है जैसे ऑटोमोबाइल इंजीनियरिंग या और भी कुछ ब्रांच होंगे। आप लोग का जो भी ब्रांच होगा उसके सभी के सिलेबस के बारे में फुल डिस्कस करने वाले हैं। यानी आप लोग आज देखेंगे कि आपके अपने ब्रांच में कौन-कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं। तो अगर आप लोग इस वीडियो को अंत तक देख लेते हैं तो आप लोग का जितने भी डाउट्स थे कि किस ब्रांच में कौन-कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं वो क्लियर हो जाएंगे। क्योंकि जितने भी स्टूडेंट हैं लगभग सभी स्टूडेंट का bihar polytechnic lateral entry का जो कॉलेज है वहां पर एडमिशन हो चुका है। और एडमिशन होने के बाद सभी लोग का लगातार एक ही कमेंट आ रहा था आज करीबन एक सप्ताह से कि सर हम लोग का जो एडमिशन है वो फाइनली हो चुका है, अब आप बता दीजिए कि जो हम लोग का ब्रांच है उसमें आखिर कौन-कौन से सब्जेक्ट्स पढ़ने हैं। और bihar polytechnic lateral entry के जितने भी स्टूडेंट हैं जिनको भी जो भी पॉलिटेक्निक कॉलेज मिला है तो आप लोग इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में यानी आपको जो पॉलिटेक्निक कॉलेज मिला है उस पॉलिटेक्निक कॉलेज का नाम ये जो वीडियो है इसके कमेंट बॉक्स में जाइए और वहां पे अपने पॉलिटेक्निक कॉलेज का नाम जरूर लिख दीजिए ताकि हमको मालूम चल सके कि कौन से पॉलिटेक्निक कॉलेज आपको मिला है। और इस वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कर लें। और जैसा कि आप सभी को मालूम होगा और मालूम नहीं होगा तो हम आप सभी को बता देते हैं कि हमारे चैनल यानी आप सभी के अपने यूट्यूब चैनल diploma classes के माध्यम से bihar polytechnic lateral entry से संबंधित जितने सारे अपडेट होते हैं सबसे पहले और सटीक रूप से दिए जाते हैं। और इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दे। और आप सभी से एक रिक्वेस्ट है, अगर आप लोग इंस्टाग्राम का प्रयोग करते हैं तो आप लोग क्या कीजिए, इंस्टाग्राम पे जाइए और वहां के सर्च बार में सर्च कीजिए diploma classes वन। आप लोग सर्च भी कर सकते हैं या इसका हम डायरेक्ट लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए हैं, वहां पर जा कर के diploma classes का जो ऑफिशियल इंस्टाग्राम आईडी है आप लोग वहां पर जाइए और इसको फॉलो कर लीजिए। फॉलो करने से क्या फ़ायदा होगा इस वीडियो को अंत तक आप लोग जान जाएंगे।
अब चलिए फाइनली आप सभी को बता दें कि bihar polytechnic lateral entry का जितने भी स्टूडेंट हैं, जिनको भी जो भी ब्रांच मिला है, जैसे civil, electrical, mechanical, electronics, computer science, जितने भी ब्रांच है सभी ब्रांच में दो पेपर कॉमन है, यानी दो पेपर सभी को पढ़ना है, जैसे कि इंजीनियरिंग मैकेनिक्स और इंजीनियरिंग ग्राफिक्स। तो आप लोग बोलेंगे ये तो हम जान गए, अब हमको ये बता दीजिए कि इस सब्जेक्ट के अंदर क्या-क्या पढ़ना है। तो चलिए आप सभी को बता देते हैं। तो आप लोग अपने मोबाइल के स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पर लिखा गया है इंजीनियरिंग ग्राफिक्स, यानी यह bihar polytechnic lateral entry का कॉमन पेपर वन है और इसका एग्जाम सौ नंबर का होता है। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं लिखा गया है फुल मार्क्स, जिसमें से सत्तर नंबर का जो एग्जाम है ये दूसरे सेंटर पे होगा और बीस नंबर का जो एग्जाम है ये आपके अपने सेंटर पे होगा और इसका जो दस नंबर का एग्जाम है इसका एग्जाम नहीं होता है, ये टीचर असेसमेंट होता है, यानी टीचर और स्टूडेंट के बिहेव के ऊपर मिलता है। तो आप लोग देख लीजिए इसका जो है सत्तर नंबर का एग्जाम में आपका बीस नंबर का ऑब्जेक्टिव होगा, इसमें से पचास नंबर का सब्जेक्टिव होगा और बीस नंबर का जो आपका है होम सेंटर पे एग्जाम होगा और दस नंबर का जो है ये आपको फ्री में मिल जाता है। तो आप लोग देख लिए सौ नंबर को किस प्रकार से डिवाइड किया गया है। अब चलिए आप सभी को बता दें कि इंजीनियरिंग ग्राफिक्स में आखिर कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं। तो इसको हम थोड़ा सा स्क्रॉल करते हैं। आपको पहला जो टॉपिक है ये पढ़ना है बेसिक एलिमेंट ऑफ ड्राइंग, और इसके नीचे आप लोग इसको फुल आप लोग देख सकते हैं इसमें क्या क्या है, ड्राइंग इंस्ट्रूमेंट और आप लोग और भी कुछ कुछ है आप लोग इसको देख सकते हैं। दूसरा यूनिट है ऑर्थोग्राफिक प्रोजेक्शन, तीसरा यूनिट है आइसोमेट्रिक प्रोजेक्शन, चौथा यूनिट है free hand sketches of engineering elements. इसके आगे क्या है आप सभी को बताते हैं। कंप्यूटर एडेड इंटरफेस क्या है, कंप्यूटर एडेड ड्राफ्टिंग इंटरफेस, जिसको आप लोग शॉर्ट फॉर्म में कैड बोलते हैं। और ये एसबीटी यानी आप लोग की एग्जाम के वीवीआई क्वेश्चन है, यानी पूछ देता है कैड का फुल फॉर्म क्या होता है। इसके नीचे है एक और यूनिट है कंप्यूटर एडेड ड्राफ्टिंग। अब चलिए आप सभी को बता दें, यानी आप लोग देख लिए कि इंजीनियरिंग ग्राफिक्स में कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं। ये तो हो गया इंजीनियरिंग ग्राफिक्स। अब चलिए आप सभी को बता दें कि इंजीनियरिंग मैकेनिक्स में क्या-क्या पढ़ना है, यानी यह bihar polytechnic lateral entry का कॉमन सब्जेक्ट टू है। और देखिए यहाँ पर लिखा गया है इंजीनियरिंग मैकेनिक्स और इसका भी फुल मार्क्स सौ है, जिसमें से सत्तर नंबर का एग्जाम दूसरे सेंटर पे होगा और जो इसमें से तीस नंबर है, तीस नंबर में से आपका बीस नंबर का होगा इंटरनल और दस नंबर का होगा टीचर असेसमेंट्स। उसके बाद जो है सत्तर नंबर में आपका जो है पचास नंबर का थ्योरी होगा और बीस नंबर का ऑब्जेक्टिव होगा। तो आप लोग देख लिए कि इसको भी किस प्रकार से डिवाइड किया गया है। अब चलिए आप सभी को बता दें कि इंजीनियरिंग ग्राफिक्स के अंदर कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने हैं। तो पहला आपका टॉपिक है basic of mechanics and force system, ठीक है। दूसरा टॉपिक है आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं इक्विलिब्रियम। तीसरा टॉपिक है यानी यूनिट फ्रिक्शन, जिसको आप लोग सातवां या आठवां क्लास में पढ़े होंगे घर्षण के नाम से। अगला टॉपिक है centroid and centre of gravity. पांचवा यूनिट है सिंपल लिफ्टिंग मशीन, जिसमें आपको स्क्रू जैक के बारे में पढ़ना होगा। तो बस इसमें पांच ही यूनिट को पढ़ना है। अब आप लोग बोलेंगे कि इसका पीडीएफ हमको कहाँ से मिलेगा, तो हम आपको पहले ही बता दिए थे कि आप लोग इंस्टाग्राम पे जाइए और diploma classes का जो ओरिजिनल आईडी है उसको फॉलो कर लीजिए। आप लोग वहाँ पे हाई लिखिए और लिखिए कि सर हमको पीडीएफ चाहिए lateral entry का, हम आपको वहाँ पे इस पीडीएफ को सेंड कर देंगे। तो आप लोग देर, देर ना कीजिए, आप लोग वहाँ पे जाइए, उस आईडी को फॉलो कीजिए और वहाँ पे आप लोग कमेंट कीजिए कि हमको पीडीएफ चाहिए, हम आपके पास इस पीडीएफ को भेज देंगे।